Welcome to my channel Maverick Guru. दोस्तों, अगर आपको ये लगता है कि शायद आपका सिलेक्शन ना हो क्योंकि आप जस्ट बाउंड्री मार्क्स में हैं या आपकी रैंक लास्ट ईयर की ऑल इंडिया रैंक से कम है, सिलेक्शन की चांसेस कम हैं, तो बेसिकली आपका सिलेक्शन अभी भी हो सकता है। क्योंकि अगर आप राउंड वन की बात करेंगे किसी भी स्टेट की, तो हर स्टेट का राउंड वन का कट ऑफ बहुत हाई जाने वाला है, क्योंकि लगभग हर स्टेट का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू हो चुका है। तो राउंड वन का cut off but obvious 600 plus cross कर सकता है हर स्टेट का, लेकिन राउंड टू और मॉपअप तक बहुत कम हो जाएगा। तो अगर अपने आप को बाउंड्री मार्क्स में महसूस करते हैं तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। दूसरा बात यह है कि सीटें भी हर स्टेट में लगभग इंक्रीज़ हुई हैं। जैसे यूपी स्टेट की बात करूँ तो 200 सीटें इंक्रीज़ हुई हैं लास्ट ईयर से। इसी तरह से वेस्ट बंगाल हुआ, वेस्ट बंगाल में एक नया मेडिकल कॉलेज ऐड हुआ है। लगभग हर स्टेट में आपको सीटें इंक्रीज़ मिलेंगी, क्योंकि AIQ की जो सीट मैट्रिक्स है उसमें ये पता चल रहा है कि लगभग हर स्टेट के हर कॉलेजेस में सीटें कुछ न कुछ ऐड हुई हैं। तो इसका प्रभाव पड़ेगा जो भी कैटेगरी है, चाहे वो जनरल हो, ईडब्ल्यूएस हो, ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, हर कैंडिडेट्स पर इस पर प्रभाव पड़ेगा। और दैट मीन्स कि लो रैंक पे आपको सीटें मिल सकती हैं। अब 600 अगर क्रॉस कर जाता है आपकी स्टेट का कट ऑफ फर्स्ट राउंड में, तो आप घबरा जाएंगे, और घबरा के अगर MCC राउंड टू में कोई लो ग्रेड का कॉलेज ले लेंगे या नॉर्थ ईस्ट का कॉलेज ले लेंगे या फिर वेस्ट बंगाल या फिर बिहार का या फिर उड़ीसा का कॉलेज ले लेंगे, तो फिर क्या होता है कि राउंड टू के बाद बहुत सारी सीटें आपके मॉपअप के लिए चली जाती हैं स्टेट के। तो मॉपअप में सबसे ज़्यादा फ्लक्चुएशन होता है। लास्ट टाइम मैंने देखा था राजस्थान के कई सारे कैंडिडेट्स ने ये गलतियाँ की थी। राउंड वन की स्टेट मेरिट में जो पेड सीट थी उनका भी कट ऑफ 600 से ऊपर चला गया था। तो कैंडिडेट्स ये डाउट में आ गए थे कि शायद उनको सीटें ना मिले, लेकिन मॉपअप में क्या हुआ, बहुत सारी सीटें रिवर्ट बैक हुई, काफ़ी कैंडिडेट्स ने छोड़ा भी, जिसकी वजह से मॉपअप में काफ़ी स्कोर कम चला गया। तो बहुत सारे स्टेट में अभी भी उम्मीदें हैं कि मॉपअप तक आते आते ट्वेंटी थर्टी फोर्टी मार्क्स तक आपका जो कट ऑफ है वो कम हो सकता है। तो बस एक काम करिएगा कि मॉपअप तक किसी तरह से खुद को सर्वाइव करिएगा। खुद को सर्वाइव करने का मतलब मॉपअप तक कि ऐसी गलतियां मत करिएगा कि फाइनल मॉपअप राउंड तक आप बैठ ही ना पाएँ। जो भी रेगुलेशन है उसको फॉलो कर करिएगा, क्योंकि MCC राउंड टू में अगर आपने सीटें ज्वाइन कर ली तो शायद आपको सीटें ना मिलें स्टेट मॉपअप की। तो बेसिकली ये सारा कैलकुलेशन अपने माइंड में रखिएगा स्टेट का फाइनल मॉपअप, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट के कॉलेजेस से अच्छा तो है ये बेटर रहता है कि अपने ही स्टेट का लो ग्रेड का कॉलेज कोई गवर्नमेंट मिल जाए, वो ज़्यादा बेटर रहता है। तो बेसिकली ये आपको ध्यान में रखना होगा कि किस तरह से अपने आप को सर्वाइव करना है फाइनल मॉपअप तक, और कोशिश ये करिएगा फाइनल मॉपअप तक अगर आप बाउंड्री मार्क्स तक हैं और चाहते हैं कि सीटें इसी बार आपको लेनी है तो काउंसलिंग में पार्ट करिए, फाइनल मॉपअप तक को पार्ट करिए। आई होप कि तब तक कट ऑफ आपका काफ़ी डिक्रीज़ होगा। राउंड वन के कट ऑफ को अगर आप बेस मानेंगे तो शायद राउंड वन में आपको इतना स्कोर दिख सकता है कि आपको लगेगा कि आपका सिलेक्शन कभी होगा ही नहीं।
लेकिन फाइनल मॉप तक पूरा क्लियर हो जाता है, वहाँ पे आपको सीटें मिल सकती हैं। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, उम्मीद रखिए और फाइनल मॉप तक खुद को सर्वाइव करने की कोशिश करिए। That's all, thanks, bye and take care.